दोस्तों जहां से हमने पिछली वीडियो में छोड़ा था वहीं से हम लोग शुरुबात करेंगे तो मेमूद बेगरहा तक हम लोग बात कर चुके हैं अब बचा है मालवा, मेवार उसके बाद अगर आप देखो तो नौर्थ वेस्ट और नौर्थ इंडिया में शरकी डाइनस्टी, लोधी सुल्तांज और कश्मीर अब देखते हैं दो वीडियो या तीन वीडियो कितनी लगती है इस परटिकुलर चैप्टरों खतम करने में आपको बैक टो बैक वीडियो यहां पे मिल जाएंगे आगे बढ़ने से पहले एक बार नक्षा जुरूर देख लो उपर जमून कश्मीर नजर आ रहा है हलाकि कश्मीर वाले टापिक में आपको नक्षे की ज़्यादा जरूर्थ नहीं पड़ेगी दो तीन location's याद रखिये एक तो यह मेवार की जो प्रिंसेपलिटी एश को याद रखना दूसरा यहां पे जो मालवा आपको नजर आ रहा है यह मालवा याद रखना यदर मालवा हो गया इदर आपका मेवार हो गया यह जॉनपूर हो गया तो इन locations को याद रखना ये locations अभी यहाँ पे relevant तरीके से आपके सामने आएंगे तो इस particular PPT में आपका मालवा बचा हुआ है तो एक बर इस मालवा topic को खतम कर लेते हैं अगर आप देखो मालवा को तो it was between the high plateau between rivers, नर्मदा और ताप्ती नर्मदा और ताप्ती के आसपास का जो प्रैटू इलाका है वहाँ पे मालवा की principality बढ़ती है simple है ठीक है मालवा की location में भी आपको दिखा चुआ हूँ मालवा की location इतनी ज़ादा important अगर ये इंडिया है तो यहाँ पे मालवा है अभी मालवा अगर गुजरात के port towns को North India के साथ connect करना है तब मालवा की जरूत पड़ेगी North India को अगर South India के साथ connect करना है तब भी मालवा आएगा मालवा की नीचे दौलताबाद भी आता है पर दौलताबाद के North में तो मालवा है ना तो मालवा एक बहुत important role पे था बहाद का सुल्तान खुश होगा ना मिवार का सुल्तान खुश होगा ना ही बहमानी अपाइर खुश होगा ना ही लोधी सुल्तान खुश होगा चो कि अगर आपको North India के उपर कंप्टोर करना है तो आपको मालवा के उपर कबजा करना पड़ेगा Because Malva was the key to dominate the entire North India अगर पूरा नॉर्थ इंडिया का इलाका चाहिए तो आपको मालवे की इलाके की जोथ पड़ीगी है। की डेट में उन बिल्डिंग की रिऊन्स जब आप देखोगे वो काफी इंप्रेसिव नज़र आएंगे मंदर प्रदी देश की जो धर डिस्टिक्ट है उसमें पढ़ता है आपका ये मांडू नाम की फोर्ट सिटी बहुत ही खुबसूरा सिटी है बहुत सरे अच्छे अच्छे गेटवेस वगरा आपको यहाँ पे दिल जाएंगे अफगान आर्किटेक्टर हेरिटेज के लिए यह पर्टिकुल आर्किटेक्टरली और हिस्टॉरिकली यह जगा काफी सुन्दर रही है आज की डेट में अब रियूंस में उतनी इंपॉर्टन नहीं रही है फिर अगर आप देखो तो गुजरात स्टाइल ऑफ आर्किटेक्टर से अलग थी यह मांडू आर्किटेक्टर की स्टाइल काफ यह है कि जो किंडम ऑफ मालवा था पंदुरी शताबदी में उसमें बहुत सारे इंटरनल डिसेंशन्स थे जब भी को एक राजा मरता था तो उसके नॉबल्स आपस में लड़ने लगते थे गद्दी पर कौन बैठेगा राजा बैठा भी है थोड़ा कमजोर है तो उसके आपस में लड़रे हूँगे लगातार पॉलिटिक्स हो रही होगी किसके पास कौन कौन सी मिनिस्ट्री रहेगी कौन स्ट्रेड में अपने आपको इंवल्व करेगा इन सब चीजों को लेकर अक्सर का लड़ाई होती रहती थी और इस लड़ाई का फाइदा उठाने के लि जिसका नाम तो हुशांग शाह, ये हुशांग शाह का मगबरा है वहाँ पे, खास बात हुशांग शाह की ये थी कि he followed a policy of religious toleration, मतलब इसके अंदर religious toleration था, वो हिंदूस को support करता था, बहुत सारे राजास को, राजपूत्स को encourage किया, कि मालवा में settled हो, किसने हुशांग शाह फिर राणा मोकल अफ मेवाड, मेवाड की जो राणा मोकल थे, उनके दो elder brothers को बहुत सारी जागीरे दी गई मालवा अगे अंदर, फिर आप देखोगे, from the inscription of Lalitfu temple, which was built during this period, it appears that no restrictions were placed on the construction of temples, तो आप समझेए, एक Muslim Sultan के rule में, आप unlimited basis पे temple बना रहे हो, तो definitely वो जो Muslim Sultan होगा, वो बहुत जादा tolerant होगा, जहां, होशांग सा यहां पर बहुत जादा tolerant था, सिर्फ हिंदु धरम को ही नहीं, उसने जैन धरम को भी patronage दी, जो जैन लोग थे, वो principal merchants थे और bankers थे इस इलाके, कि एक बहुत successful merchant नरदेव सोनी, वो होशांग शागर treasurer होता था और उसका advisor भी आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, अगर आप जोईन बटन दबा सकते हैं, डेफिनिटली दबाएं, आपके जोईन बटन दबाने से काफी help मिलती है, आपको कुछ एक्स्ट्रा वीडियो मिल जाएंगी, तो प्लीज क्लिक दे जोईन बटन, इंस्ट्राम पे फॉलो कर सकते हैं, टेलिग्राम ग्रॉप जोईन कर सकते हैं, हर चीज का लिए निचे दिस्कुरिशन बॉक्स में दे रखा है, तो हमने देखा कि जो हुशांग शा नाम के रूलर था, ये काफी टॉलरेंट था, रिलीजिस टॉलरेंट से इसके अंदर थ महमूत खल जी उतना ही टेंप्ल तोड़े का, उतना ही हिंदूों को परिशान करेगा, जब इसकी लडाई हुई महमूत खल जी की इराणा कुमभा मेवार से, तब इसने बहुत से टेंपल तोड़े अब इराणा कुमभा और मेवार का तो ज्यादा कुछ कर नहीं पा रहा तो सबसे खास बात थी कि जो पहले एक broad toleration की policy थी, religious toleration की, वो religious toleration की policy को अब setback मिल रहा था, अब यहाँ पर क्या हो रहा था, कि destruction शुरू हो गया था, हिंदू धरोहर का, हिंदू टैम्पिस का, प्लस मौम्मद खल जी की एक और खास बात थी, वो से restless and ambitious monarch, ओके, वो आसपास क सारे neighbor से लड़ रहा था, उसको बहुत जल्दी बाश्चाहत पानी थी, बहुत जल्दी ताकतवर बनना था, लेकिन अब क्या है ना, कि भाई ताकतवर इतनी जल्दी तो आप बन नहीं सकते हो, आसपास जो आपके rulers हैं, वो भी उतने ही ताकतवर, उनसे लड़के आपको अपनी इनरजी खतम करनी पड़ेगी चीजों को जीतना, ये इतना आसान नहीं था, बाराल फिर भी यहाँ पे यह आसपास लड़ाई कर रहा था, इसने गुजरात के ruler के साथ भी लड़ाई की, गोर्णवाना और ओडिसा के राजाओं के साथ भी लड़ाई की, बहमानी सब्ड्यू करने की काफी कोशिश की, लेकि end तक देखोगे कि मेवार को सब्ड्यू करना इतना आसान नहीं था, मेवार के बारे में आप बात करते हैं, तो भाई मेवार का राइस हुआ है आपका 15th century में, अगर आप मेवार की बात करें, यहां मैं सिर्फ मेवार की बात कि पहले अगर राजपूतों में जो चोहांस थे, जब उनको अजमेर से बाहर निकाला गया, तो रणफबोर चले गए, और रणफबोर में उन्होंने एक पावरफुल स्टेट बनाया, लेकिन बाद में इस रणफबोर को अलाउदीन खिल जी ने जीत लिया, यह सम्में प प्रिंस्पालिटी थी आपके मेवार, ओके, यह जो मेवार स्टेट बना, इसकी जो कैपिटल थी वो जोत्पूर में थी, बना कभी चॉदा सो पैसे टेडी में, इसके पास एक मांस, यह मुस्लिम प्रिंस्पालिटी भी बनी नगवर की, नगवर आपका राजस्थान में, अब आप देखोगे कि अजमेर में बहुत लंबे समय तक मुस्लिम गवर्नर्स रहें, लेकिन इन मुस्लिम गवर्नर्स में भी आसपास अक्सर का लड़ाई होती रहती थी, कभी-कभी अजमेर के आसपास के लाकों में राजपूतों का भी राज हो जाता था, कुलमिला के जो राजस्थान था सेंटरल इंडिया था, इसकी पॉलितिक्स काफी हिली होई थी, यहां बहुत ल Gallya होती थी, कभी-कभी-कदिल्य सुल्तानों का राज हो जाय और से राजपूतों का राज हो जाय, फिर से लड़ाईयां यहां पे होती रहती थी, इस्टन राजपूतो दिल्ली सल्तनत के अलग अलग राजाओं ने लगातार इस्टन राजपूताना के उपर कबजा करने की कोशिश की है यह मैं पहले से आपको पढ़ाता हुआ आ रहा हूं जो दिल्ली का रूलर था वो इस्टन राजपूताना की मास्टरी करना चाहता था यह हमने देखा अब म गुजरात से सात्वी शताब्दी में आये और ये मेवार के आसपास का इलाका इन्हों नहीं आपे स्थापित किया आप कह सकते हो कि साउथ वेस्टन पार्ट ऑफ राजस्थान के ऊपर ये जो गोहिलोट क्लैन था इसका कबजा था इसी के रूलर थे कौन बपारावन ये जो चित्त ओर था ये आपका मेवार में आता था यहाँ पर राज किया इन गोहिलोट ने राज कब तक किया जब तक अलाउद्दिन खिल जी राज में ये इस पूरे इलाके को अपने कपजा कर लिया तो इस जो मेवार का इलाका है जिसके बारे हम हम 1400 पैसे डिडी में बात्च ठीक है, कला उदिन खिल जी के बाद, चित तोड़ पे, जो दूसरे राजपूत रीनस का राज आया, वो ता सिसोधिया का, सिसोधिया भाई, गोहिलोड्स के यह, आप कह सकते हैं, गोहिलोड्स के लिजे, गोहिलिस के लिजे, अलग-अलग नाम, अलग-अलग प्रनॉंसेश तो एक तो राओ, लाखा और एक मोकाल, इन दोनों ने मेवाड को most powerful state बनाया राजस्थान में, और सबसे खास बात, सबसे important ruler, तो भाई, राणा कुम्भा ने 1433 से लेके 1468 AD तक राज किया, और इन्होंने जबर्तस तरीके से आप कह सकते हो, कि मेवाड की शान को बढ़ाया अच्छा सबसे खास बात ये थी कि राणा कुम्भा को consolidate करना था, consolidation में आपको अपने internal rivals को हराना होता है, तो गुजराद border पे आप कह सकते हो, बुंदी, कोटा और दुंगरपुर नाम की जगहें थी, इनके उपर कबजा किया, आपका राणा कुम्भा ने, अब सबसे खास बात ये थी कि जो कोटा नाम का जगह थी, जो गवर्नर था, वो एलेजियांस देता था मालवा को, और मालवा को पैसे भेजता था, दुंगरपुर का जो राजा था, वो आपका गुजराद को पैसे भेजता था, अभी दुंगरपुर और आपका कोटा, दोनों के उपर almost क अब जा कर लिया, यहां पर राणा कुमबा ने, तो राणा कुमबा किस के साथ लड़ाई पे आएंगे, वो गुजराद के साथ लड़ाई पे आएंगे, वो मालवा के साथ लड़ाई पे लड़ाई पे आएंगे, तो मालवा और गुजराद के साथ लड़ाई होनी ही थी म कि देखिए उस समय पे क्या होता था अगर आप देखो माल्वा को अगर अगर इधर है आपका गुजराथ है इधर आपको माल्वा इधर आतर एन्हें स्टेट्स ते पाथ और आपके पावheart पराभण काफी कमजोर होने लगा सब्धार परें कुह तो जब बहुत पड़ी मेंट तो कि चलती है उसकी बाश्चा कथ होती वह जो गरता है लेकिन जब आथ अती इंडिविज्वेल चोटे चोटे राज़े जवाडों की जैसे मालवा भी काफी strong था गुजराद भी काफी strong था मेवाड भी काफी strong था तो अब ये regional प्रिंस्पालिटी आपस में बहुत strong है तो ये तीनों आपस में बहुत लड़ेंगी जो कि देखे, stability से रहने का कोई हिसाब नी था, medieval mindset था, expansionist mindset था उस समय पे, अगर कोई राजा ताकत वरे तो अगर वो शांती से खाली बैठा है तो वो बोर होगा, उसको लगे गार, खाली बैठें, क्या मतलब है, जीते जीते मर जाएंगे, क्या, कुछ तो नया करना है, आज की date में जब लोगों को नया करना होता, वो क्या करते हैं, चलो भाई घूम के आते हैं, चलो भाई कुछ और कर लेते हैं, इंस्टाग्राम पे रील बन रही है, तो सम्थिंग यूनिक हम ऐसे करते हैं, लेकिन उस समय के स्वाइटे में जो राजे रजवारे थे, वो क्या नया करेंगे, तो चलो कुछ नया करते हैं, दूसरों के इलापे कपजा करते हैं, दूसरों के अलापे में घुस के जबरदस्ती कबजा करना, उस प्रकार से इस समय के जो मीडवल राजपूत, ये राजपूत रूलर्स भी कहलो, आपका जो मालवा, मेवार, जितने भी मुस्लिम सुल्तान से सबका इस प्रकार का expansionist mindset रहता था, तो कुल मिला के गुजरात, मालवा और मेवार, इनके बीच में यहाँ पे conflict हो नहीं था, अब मेवार से और राणा कुम्भा से नाराज जुने की एक और बज़ा थी, नगाओर का जो खान था न, इसके ओपर राणा कुम्भा ने attack किया था, तो नगाओर के खान ने पहले गुजरात से मदब मागी थी, उपर से दुंगरपूर नाम की जगा गुजरात को पैसा बेचती थी, दुंगरपूर के उपर भी almost कबजा कर लिया मेवार ने, तो कुल मिलाकी यहाँ पे सब नारास थे, किस से, आपके मिवार से, आपका गुजरात भी नारास था, मालवा भी नारास था, मालवा क्यों नारास था, तो मालवा में हमने पहले बात की किसकी, आपकी हुशंग शाह की, इससे पहले हमने हुशंग शाह के बारे में बात की, मालवा बे और उसके बार अपका महमूद खिलजी नाम का एक रूलर था अब महमूद खिलजी के राइवल को सपोर्ट दिया राणा कुम्भा ने तो at the same point of time राणा कुम्भा का जो राइवल था उसका ब्रदर था जो उसको सपोर्ट किया महमूद खिलजी ने तो ये लोग आपस में एक दूसरे के साथ conflict में थी, तो गुजरात और मालवा के साथ लड़ाई, राणा कंभा को उनकी पूरी जिंदगी परिशान करती रही, वो होनी ही थी, rival principalities थी, आपस में एक दूसरे में ताकत के बराबर थी, तो एक दूसरे के साथ यहाँ पे लड़ करना पड़ रहा था, अभी जो मारवार नाम की जगह है, ये भाई मेवार के अंदर ही थी, लेकिन मारवार, रन थंबोर, अभी जो आपका कहना है जो राठोर्स थे, तो राठोर्स के अंदर था मारवार, और राठोर्स ने जैसे तैसे मेवार से लड़के मारवार को independent कर लिए अंडर दा लीडेर्शिप ऑफ राओ जोधा ओके तो राणा कुम्भा चाहरो तरफ से घिर हुए थे ओके एक तरफ से गुजरात का सुल्तान एक तरफ से मालवा का सुल्तान दूसरी तरफ मारवार अपनी अलग लड़ाई लड़ रहा है उसके बावजूद यहां पे राणा कुम्भा को हरा पाना बहुत मुश्किल था यह जो कुम्बल गड़ नाम की जगा थी मेवार केंता है इसको कई बार गुजरात की फिर्सिज में गोरा कई बार महमूद खल जी ने अटैक किया और वो अजमेर तक पहुंच गया अपना गवरनर यहां पे इंस्टाल ह हुआ बट हर राणा कुम्भा अपने इलाकों को वापस जीतने में सक्सफुल रहें इन ताकत को पीछे यह उपर अटैक हो रहा था आपका गुजरात की फोर्सिस पर अटैक कर रही है आपका ये जो महमूद खाल जी है आपका मालवा वाला यह भी अटैक कर रहा है तो बह ने आप में ये बहुत बड़ी बात मानी जाती है राना कुम्भा ने इतने सारे simultaneous attacks को जहल लिया, overall मारवार के साथ भी बवाल चल रहा था, उसके बाद भी राना कुम्भा अपनी जगह पे डटे रहे ये अपने आप में बहुत बड़ी बात थी फिर राना कुम्भा की बात की जाए तो he was a pattern of learned man राना कुम्भा खुदी एक learned man थे, इन्होंने बहुत सारी number of books को compose किया था, जिनको आज भी पढ़ा जा सकता है, some can still be read, अगर आप देखो तो runes of his palace and the victory tower victory tower को कीर्ती स्तंब भी कहा जाता था, which he built at Chittor show that he was an enthusiastic builder as well बहुत सारी buildings बड़ी बड़ी भी यहाँ पर बनवाई है आपकी राना कुम्भा ने victory tower है इनका खुद का palace है, बहुत सारी lakes dug करवाई थी, बहुत सारे reservoirs बनवाई थे, irrigation purposes के लिए और जो भी temples राना कुम्भा के समय पर बनाए गहे थे उसमें art of stone, cutting, sculpture यह सब बहुत high level का है लेकिन राना कुम्भा को उनके ही बेटे उदा ने मरवा दिया गद्धी पर बैठने के लिए तो गद्धी पर बैठने के लिए बाप को मार देना यह सिर्फ Muslim dynasties में नहीं देखा गया है, यह Hindu dynasties में भी देखा गया है एक हरने का dynasties थी ancient India में वहाँ पर भी इसको बहुत देखा गया था वो BC में मैं चला गया हूँ तो हर इर्रिस्पेक्टिव अफ धरम बाप को मार के गद्धी पर बैठना इसके instances हर प्रकार की dynasty में आपे बैठे गए हाला कि उदा के अंदर भी capability नहीं थी तो वो ज़्यादा लंबे समय तक राज को नहीं समाल पाया और उसको भी हटा दिया गया गद्धी से फिर आप देखोगे कि एक बहुत लंबी factory सिडल confident चला बहुत सारे भाई जो थे राणा कुमबा के बेटे वो आपस में लड़ रहे थे और कुमबा का grandson राणा सांगा गद्धी पर बैठे थे आप मेवार की 1508 में और ये बहुत सही हुआ किस के साथ आपका मेवार के साथ चुकि राणा सांगा was a very efficient पंद्रा सो आठ में ये गद्धी पर बैठा राणा कुमबा की डेथ से लेके राणा सांगा के गद्धी पर बैठने के बीच में ड्रैपिड इंटर्नल डिसिंटिग्रेशन हुआ है मालवा का आप समझ ये overall मालवा उस समय पर बहुत ज़दा ताकतवर नहीं था मालवा उस समय में बहुत ज़दा ताकतवर होता तो राणा कुमबा के मरने के बाद जो मेवार में बवार हो रहा था इसका फायदा उठा सकता था मालवा का रूलर बट मालवा में खुदी प्राबलम हो रही थी मालवा का जो रूलर था महमूर टू इस महमूर टू की मिदनी राय के साथ बनी नी मिदनी राय इस्टन मालवा का एक पावरफुल राजपूत लीडर था पहले इसी मिदनी राय की वज़े से राजपूत लीडर की वज़े से आप कह सकते हो कि जो मालवा की सेंट्रिलाइज मुस्लिम सुल्तान था वो रूल कर पा रहा था अब ये पावरफुल राजपूत रूरा मिदनी राय महमूट टू से लड़ने लगा गद्धी के ओपर यहां पर लड़ाई होने लगी तो मालवा भाई यहां पर कमजोर पड़ गया जब मालवा यहां पर कमजोर पड़ गया तो मालवा ने मदद मांगी गुजरात से मालवा के मुस्लिम सुल्तान ने तो यह जो मालवा का मुस्लिम सुल्तान था आपका महमूद 2, अगर confusion हो रहा तो मैं फिर से बता देता हूँ, यह इंडिया है, यहां आपका गुजरात है, यहां आपका मालवा है, यहां मेवार है, अभी मालवा का जो eastern part है मालवा का, यहां पे मेदिनी राय नाम का एक राजपूत रूलर बैठा है, और जो main ruler है मालवा का, वो धम के आधार पे गुजरात के मुस्लिन सुल्तान से मदद मागी, तो at the same point of time धम के आधार पे मिदिनी राय ने किस से मदद मागी, मिवार से मदद मागी, और मिवार में बैठे हुए ते कौन राणा संगा, 1517 में एक बैटल होता है, और महमूद 2 को राणा संगा हरा देता और उसको चितोड प्रिजनर बना के ले जाता है, 6 महीने बाद वो उसको रिलीज कर देता है, उसके संस को होस्टेज रखे ताकि ये महमूद 2 कुछ खालतू का बवाल ना करे, और जो इस्टन मालवा था, ओवर और इस पूरे सिनारियों में, जो मेदिनी राय था, उसको भी काफी कुछ मिला, और इस्टन मालवा वाला, और इस्टन मालवा का जो चंदेरी वाला इलाका था, आस पास का, ये सब राना संगा के अंदर चला गया, हलाकि पूरा मालवा राना संगा के अंदर नहीं गया था, लेकिन ओवर ओली जो महमूद वाले रूलर से इनका काम अब पूरी तरीके से खतम हो चुका था तो मालवा के अंदर ही जो मुस्लिम डैनिस्टी चल रही थी न आपकी महमूद खल जी वाली उसके महमूद टू ये सब अब खतम हो चुकी थी और इसको देखके लोधी रूलर्स आफ दिल्ली को ओ गई प्रॉब्लम अब दिल्ली में बैठा था लोधी अब लोधी डैनिस्टी दिल्ली में चुकी थी लोधी का अफगान नैनिस्टी थी बठे तो मुसलिम तो इनको देखके लगा कि भाई ये मेवाड एक हिंदू राजपूत है इसने एक हिंदू रजवाडा है और इसने एक मुसलिम आपके सकते हो प्रिंस लोदी को हरा दिया ठीक है इब्राहिम लोदी बैक ट्रैक कर गया अपनी इंटरनल पोजिशन कॉंसलिडेट करने लगा और उस समय पर यहां पर एंट्री होती है आपकी बाबर की तो यह सब चीज़ें थी तो अब दो प्लेयर्स में तो लड़ाई होई रही है यहां पर एक तरफ है आपका राणा सांगा जो की काफी ताक्यत वर हो चुका है दूसरी तरफ है आपका इब्राहिम लोदी इन दोने में लड़ाई हो रही है और बाबर इंटरी मार रहा है यहाँ पे राणा सांगा ने एक प्रकार से बाबर को वेलकम किया ताकि वो इब्राहिम लोदी से लड़के उसको खतम कर दे लेकिन बाद में बाबर की लड़ाई आपकी राणा सांगा से भी होगी एट दसे सेम पॉइंट लोधी की लड़ाई में कौन जीतता ये भी बाफ देखने वाली बात है अबराहिम लोधी को हरा के पूरे नौर्थ इंडिया कर लेता तो एक मुस्लिम मुगल डैनिस्टी बनने के बज़ाए एक Hindu dynasty बन जाती नौर्थ इंडिया में और उसके बाद चीज़ें कैसे आगे बढ़ती है इस बारे में ज़दा कुछ कहा नहीं जा सकता है चोकि किसी को भी नहीं पता था बावर की एंट्री की समय पे कि इतना स्ट्रॉंग मुगल अंपायर बनेगा हो सकता है राना सांगाज जीच जाता अगर इब्राहिम लोदी के अगेंस्ट और बावर की एंट्री ना होती तो हो सकता है कि आगे आने वले समय में एक बहुत बड़ी Hindu dynasty मनती इंडिया के अंदर कुछ नहीं कह सकते हिस्ट्री में जैसा कि मैंने आपको बताया है कि कुछ ऐसे पर्टिकुलर मोड आ जाते हैं जहां पे हर चीज़ बदल जाती है यह पर्टिकुलर मोड ऐसे मोड कभी-कभी आपके लाइफ में भी आते हैं इस प्रकार के जो मोड होते हैं वो पूरी की पूरी हिस्ट्री को बदल के रख देते हैं ठीके भाई तो यह हमने एक छोटा सा यहां पे अनलेसिस देखा मालवा आपको यहां नजर आ रहा है मेवार आपको यहां नजर आ रहा है गुछरात आपको यहां नजर आ रहा है यह एक हलका फूल का नक्षा है और मेवार और लोधी अंपायर की जो डोमीनेंस है वह यहां नजरा आरे तो दोनों के बीच में लड़ाई होना यहां पर तैता और फिर आजा है यहां पर बाबर के एंट्री तो यह था इसका अनलेसिस दोस्तों अगली वीडियो में की लोधी डिनस्टी और कश्मीर के बारे में बात करेंगे तैंक यू फो वाचिंग जादा से जादा लोगों के साथ इस वीडियो को शेर करें आप अपने व्यूपॉंट नीचे कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं हो सकते तो इस्टाग्राम पर फॉलो कर लिजे टेलिग्रा